जबरदस नतीजें आये हैं टाटा मोटस की तरफ से और इसका पूरा श्रेन के जेलार बिजनस को जाता है जहां पे उम्मीद से बहतर प्रदशन देखने को मिला और इस बार हम आपको बता रहे थे के जेलार डिविजन में जो वॉल्यूम्स हैं वो 4% तिमाही दर तिमाही ब दिला है इस बार नतीजों की बात करें तो यहां पे तिमाही दर तिमाही इनका जो आए है वो करी 5% बढ़ती वी नजर आए है Consolidated EBITDA में करीब 12% का इजाफा हमने देखा है वही margins भी हमारी उमीद थी के 13.3% पे रहेंगे पर 13.9% कंपती ने अपने margins दर्श किये हैं और यहां पे जेलार के EBIT margins जो हम उमीद करें थे 7.4% पे आएंगे 8.8% यह कंपती ने अपने EBIT margins दर्श किये हैं तो across the board उमीद से बहतर नतीज़े और आखरी में profit figure पे भी surprise करती वी नज़र आई है हमारी उमीदी कि 4,500 करोड के आसपास यह आखड़ा रहेगा कंपती ने 6,950 करोड अपना profit दर्श किया है तो हमने देखा के नतीज़े तो अच्छे आई ही पर साथी announcements भी अच्छे हैं क्योंकि कंपनी का कहना है कि जो उनकी debt reduction की guidance है करजा कम करने की guidance है cash flow generation की guidance है उस पे वो पूरी तरीके से काम कर रहे हैं और इस्तिमाही भी कई सारे steps लिये हैं जब net automotive debt है वो कम होकर अब 29,200 करोड पे आ गया है और साथी cash flow generation जो जेलार का है वो भी काफी मजबूत रहा है जहां पर पिछले quarter उनकी करीब 300 million pounds का cash flow generation किया था जेलार division में यहां पे 626 million pounds का cash flow generation हुआ है कमपनी का कहना है कि जेलार के लिए outlook positive है इंडिया passenger segment में भी इनका कहना है कि जो EV का segment है वो pre-R&D cost पे अब break-even level पे आ चुका है आने वाल समय में यह भी segment profit पे रहेगा हाला कि commercial vehicle division को अभी थोड़ी सी चिंताएं वहां पे जरूर है थोड़ा slowdown वो face कर रही है पर double digit margin वहां पे भी company ने गोशित किये हैं तो across the board हमने देखा कि अच्छे नतीज़ा है टारो मोटर्स की तरफ से